ये एपिसोड भी स्टार्ट होता है बिल्कुल उसी सीन से जहां पर हम देखते हैं कि लुओ फैंग कल्टीवेशन कर रहा होता है, तभी अचानक से उसके इनर वर्ल्ड में एक बहुत बड़ा ब्लास्ट होता है, जिस ब्लास्ट की वजह से वहां पर हर तरफ सन्नाटा फैल जाता है और लुओ फैंग का पूरा इनर वर्ल्ड पूरी तरह से कोलैप्स हो जाता है। यहाँ पर हम देखते हैं कि उसके इनर वर्ल्ड में जितने भी प्लैनेट्स थे वो सभी के सभी डिस्ट्रॉय हो जाते हैं और वहां पर मीटियोराइट बनकर फ्लोट कर रहे होते हैं, जिनके बीच हम लुओ फैंग को भी फ्लोट करते हुए देखते हैं। यहाँ पर लुओ फैंग को देखने से तो ऐसे लग रहा था जैसे कि ये डेड हो चुका हो। वहीं दूसरी तरफ रियल वर्ल्ड में हम देखते हैं कि लुओ फैंग कल्टीवेशन कर रहा था तो उसके आसपास काफी सारा ऑरा था, पर यहाँ पर इसके इनर वर्ल्ड में ब्लास्ट होने की वजह से वो सारा ऑरा भी खत्म हो जाता है। लुओ फैंग को उसके इनर वर्ल्ड में यहाँ पर बिल्कुल भी होश नहीं थी, देखने से तो ऐसे ही लग रहा था जैसे कि लुओ फैंग बेहोश हो चुका है। अब थोड़ी देर बाद उसे धीरे धीरे होश आने लगता है और अचानक से उसके चेहरे पर एक रोशनी पड़ती है। जब लुओ फैंग उस रोशनी की तरफ देखता है तो वो देखता है कि उसका पास्ट वर्जन उसके सामने आ गया है, जिसे देखकर अचानक से लुओ फैंग अपनी आंखें खोलता है और उसे कुछ याद आता है। जहाँ पर वो देखता है कि जब वो कॉलेज में था और स्टडी कर रहा था तब उसने अपने फ्रेंड से कहा था कि एक दिन मैं जरूर वॉरियर बनूंगा और इस दुनिया को प्रोटेक्ट करूंगा। फिर इसके बाद लुओ फैंग के सामने उसका वॉरियर वर्जन आ जाता है। जब लुओ फैंग वॉरियर बना था उसे देखकर लुओ फैंग को अपने फायर हैमर टीम के साथ बिताए हुए पल याद आते हैं कि कैसे उसने उनके साथ मिलकर कितनी मुश्किलात का सामना किया था और फायर हैमर टीम के कैप्टन ने उससे कहा था कि जब कभी भी तुम्हारे सामने कोई प्रॉब्लम आए तो ये याद रखना, फायर हैमर टीम हमेशा तुम्हारे साथ है, हमें भूल मत जाना। फैंग को अपनी ये पास्ट मेमोरीज देखकर होश आने लगता है और वो अपनी बॉडी पर दोबारा से कंट्रोल पाने लगता है। यहाँ पर हम देखते हैं कि लुओ फैंग को अपनी फैमिली के साथ बिताए हुए पल भी याद आते हैं, जब वो उनके साथ बैठा सोच रहा था कि जब मैं वॉरियर बन जाऊंगा तो फिर मैं मॉम डैड और हुआ को एक कंफर्टेबल लाइफ दे पाऊंगा। ये सब सोचकर लुओ फैंग को काफी हिम्मत मिल रही होती है और फिर वो सोचता है कि जब सिटी पर मॉन्स्टर्स ने अटैक किया था तब भी कैसे हम सब वॉरियर्स ने मिलकर अपनी सिटी और अपने लोगों को प्रोटेक्ट किया था। और वो कहता है अगर मेरी कंट्री को मेरी जरूरत होगी तो मैं डेफिनेटली उनकी हेल्प करूंगा, फिर चाहे इसके लिए मुझे किंग लेवल के मॉन्स्टर्स को किल ही क्यों ना करना पड़े, मैं मिलियंस ऑफ पीपल्स की जान बचाने के लिए कुछ भी करूंगा। और फिर वो याद करता है कि जब गोल्डन हॉर्न बहमूद मॉन्स्टर ने अटैक किया था तो तब कैसे लुओ फैंग ने उसका सामना करने के लिए अपनी जान की बाजी लगा दी थी और उस टाइम उसने कहा था कि ये अर्थ मेरी रूट्स हैं और हैंगजिया के लोग मेरी रूट्स हैं, जब तक मेरी सांसें चल रही हैं मैं फाइट करने से नहीं रुकूंगा। ये सब सोचकर हम देखते हैं कि लुओ फैंग को अब अपनी पूरी बॉडी पर कंट्रोल मिल चुका था और वो अपनी बॉडी को इजीली मूव कर पा रहा होता है और पूरी तरह से होश में आ जाता है। और होश में आने के बाद वो देखता है कि उसके इनर वर्ल्ड में उसके सभी पास्ट वर्जन उसके आसपास उसे चारों तरफ से घेर कर खड़े हुए हैं और इसी के साथ साथ वहां पर एनर्जी इकट्ठा होना भी शुरू हो जाती है। ये देखकर लुओ फैंग कहता है अब वो टाइम आ चुका है, अब मैं पीछे नहीं हट सकता। ये सब सोचते हुए लुओ फैंग अपनी पावर्स को यूज करता है और उसी के साथ साथ उसके सभी पास्ट वर्जन भी उसकी पावर्स को इकट्ठा करने लगते हैं। और यहाँ पर हम देखते हैं कि लुओ फैंग के इनर वर्ल्ड में जितने भी मीटियोराइट्स होते हैं वो सब मिलकर एक बड़ा सा प्लेनेट बनाने लगते हैं। और इसी के साथ साथ यहाँ रियल वर्ल्ड में भी लुओ फैंग के आसपास काफी ज्यादा ऑरा इकट्ठा होने लगता है जो कि पहले से भी ज्यादा होता है।
लुओ फैंग के इनर वर्ल्ड में उसकी पावर्स की वजह से वहां पर काफी ज्यादा बड़ा प्लेनेट बन रहा होता है और यहाँ पर हम देखते हैं कि लुओ फैंग को इस पावर को स्टेबल करने में बहुत ही ज्यादा मुश्किल हो रही थी, जिसकी वजह से उसे काफी ज्यादा पेन भी हो रहा होता है। पर आखिरकार हम देखते हैं कि काफी देर तक यूं ही मेहनत करने के बाद लुओ फैंग के सभी पास्ट वर्जन्स और लुओ फैंग मिलकर अपने इस प्लेनेट को स्टेबल करने में कामयाब हो जाता है, जिसकी वजह से वहां पर लुओ फैंग के इनर वर्ल्ड में एक पूरा यूनिवर्स बन जाता है और इसी के साथ वो सक्सेसफुली अपने ब्रेक थ्रू को कंप्लीट कर लेता है। ब्रेक थ्रू के कंप्लीट हो जाने के बाद लुओ फैंग अपनी आंखें खोलता है और अपने आसपास देखकर हैरान होने लगता है, क्योंकि अब लुओ फैंग को दीवारों की दूसरी तरफ भी नजर आने लगता है और वो देखता है कि साथ वाले रूम में वॉरियर लीशन ध्यान लगा रहे हैं। यहाँ पर उसे वॉरियर लीशन की एक एक छोटी सी छोटी हरकत भी बहुत ही ज्यादा स्लो टाइम में नजर आ रही होती है और साथ ही साथ वो लीडर हों की सांसों को भी फील कर पा रहा था कि वो कैसे कैसे सांस ले रहे हैं। ये देखने के बाद जैसे लुओ फैंग ध्यान लगाकर और भी अपने आसपास के एरिया को ऑब्जर्व करने की कोशिश करता है तो वो देखता है कि अब वो सारी चीजें माइक्रो सेंसेस के थ्रू देख पा रहा है और उसकी स्पिरिचुअल पावर बहुत ही ज्यादा बढ़ चुकी है। ये देखकर लुओ फैंग को मालूम हो जाता है कि मैंने फाइनली अपना ब्रेक थ्रू कंप्लीट कर लिया। ये सोचकर लुओ फैंग काफी खुश होता है। वहीं दूसरी तरफ हमें लुओ फैंग के इनर वर्ल्ड में उसका यूनिवर्स दिखाया जाता है जो कि काफी बड़ा होता है। तो दोस्तों फाइनली लुओ फैंग एक यूनिवर्स लेवल का वॉरियर बन चुका है। अब व्यू चेंज होता है, हमें मिल्की वे यूनिवर्स बैंक की एक ब्रांच दिखाई जाती है जो कि उस प्लेनेट पर होती है जिस प्लेनेट पर अभी लुओ फैंग है। उस ब्रांच का मैनेजर बड़े ही आराम से टेबल के ऊपर टांग के ऊपर टांग रखकर सो रहा होता है। तभी अचानक से उसके सामने स्क्रीन पॉपअप होती है जिसकी वजह से उसकी नींद खराब हो जाती है और जैसे ही वो अपनी हल्की फुल्की आंखें खोलकर उस स्क्रीन को देखता है तो वो देखकर काफी चौंक जाता है और फिर जल्दी से खुद को संभालते हुए कहता है, वाओ, ये तो काफी रेयर है, एक स्टार लेवल का कस्टमर हमारे पास आ रहा है, मुझे जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी इस प्रोजेक्ट को कंप्लीट करना होगा। ये कहते हुए वो उस प्रोजेक्ट पर काम करने लगता है। तभी उसके पास एक कॉल आती है जिसके ऊपर लिखा होता है इमरजेंसी कॉल डिप्यूटी डायरेक्टर। ये देखकर वो उस कॉल को पिक कर लेता है, जिस पर वो सामने वाला आदमी इनसे कहता है कि हमारा एक इंपॉर्टेंट कस्टमर अपना अकाउंट ओपन करवाने के लिए आ रहा है। मैनेजर उस पर चिढ़ते हुए कहता है, कौन सा इंपॉर्टेंट कस्टमर, अभी मैं वन स्टार लेवल कस्टमर की हेल्प करने में बिजी हूँ। जिस पर सामने वाला बंदा उससे कहता है कि अभी जो कस्टमर हमारे पास आ रहा है वो फाइव स्टार कस्टमर है। उसकी ये बात सुनकर मैनेजर के मुंह से उसकी वाइन भी गिर जाती है और वो बहुत ही ज्यादा शॉक्ड हो जाता है और कहता है क्या? वो खुद को संभाल नहीं पाता और अपनी सीट से भी नीचे गिर जाता है। फाइव स्टार सुनकर तो ये मैनेजर बहुत ही ज्यादा शॉक्ड हो जाता है और जल्दी से अपने पूरे बैंक की सफाई करने लगता है। यहाँ पर अब तो ये बहुत ही ज्यादा जल्दी में आ जाता है और पूरे बैंक की जितनी जल्दी हो सके सफाई करता है और साथ ही साथ वाइन का भी इंतजाम करता है। सारा काम कर लेने के बाद वो वहां पर रेड कारपेट भी बिछा देता है और फिर इतनी जल्दी इतना सारा काम करने की वजह से काफी थक चुका होता है और फिर खुद को सेट करते हुए वहां पर लुओ फैंग का इस्तकबाल करने के लिए खड़ा हो जाता है। अब जैसे ही लुओ फैंग वहां पर आता है तो वो उन्हें ग्रीट करता है और कहता है आइए मेरे साथ आइए, मैं आपको ले चलता हूँ। फैंग लीडर होंग और वॉरियर लीशन रेड कारपेट पर चलते हुए जा रहे होते हैं और साथ ही देखते हैं कि यहाँ पर कितनी साफ सफाई है। मैनेजर बहुत ही ज्यादा खुश होता है और एक्साइटेड भी होता है, जिस वजह से वो जल्दी जल्दी बैंक अकाउंट की तरफ जाने लगता है। पर वहां पर एक एआई रोबोट होती है जो मैनेजर को रोकने की कोशिश करती है और कहती है, आपकी अथॉरिटी इतनी नहीं है कि आप फाइव स्टार कस्टमर को सर्व करें। पर मैनेजर उसकी बात नहीं सुनता और भागा भागा अंदर चला जाता है। तो एआई सिस्टम उसे एक जोरदार झटका देती है और कहती है, मैंने आपसे कहा ना कि आप फाइव स्टार कस्टमर को सर्व नहीं कर सकते। मैनेजर को तो यहाँ बहुत ही ज़्यादा जोरदार 440 वोल्ट का झटका लगता है और वो वहीं पर बेहोश हो जाता है, जिसके बाद एआई उसे उठाकर दोबारा से ब्रांच में पटक देती है। बेचारा मैनेजर कितना खुश था। अब साथ साथ एआई सिस्टम बताती है कि फाइव स्टार कस्टमर या उससे ज़्यादा के कस्टमर सिर्फ इंटेलिजेंट सिस्टम ही हैंडल कर सकता है, इसी वजह से मैं आपको ये काम करने नहीं दे सकती। एआई सिस्टम की ये बात सुनकर बबाता भी कहती है, हाँ ये सच कह रही है। अब सारे बैंक की अथॉरिटी इंटेलिजेंट सिस्टम को ट्रांसफर कर दी गई है, जिस वजह से मैनेजर के साथ तो ऐसा होना ही था, इसे ध्यान रखना चाहिए था। ये सब हो जाने के बाद एआई सिस्टम लुओ फैंग के साथ आए हुए लीडर होंग और वॉरियर ली शेन से कहती है, प्लीज आप लोग सीट पर बैठ जाइए, मिस्टर लुओ फैंग प्लीज आप मेरे साथ आइए। अब लुओ फैंग एआई सिस्टम के साथ बैंक अकाउंट ओपन करवाने के लिए अंदर चला जाता है। तभी दूसरी तरफ हम देखते हैं कि लीडर होंग और वॉरियर ली शेन के पास मैनेजर आता है, जो कि वाइन अपने साथ लेकर आया होता है और वो उन्हें सर्व करने लगता है, जिसे देखकर वॉरियर ली शेन काफी खुश हो जाते हैं कि वाह, दूसरे प्लेनेट की वाइन पीने को मिलेगी। फैंग उस एआई सिस्टम के साथ जाते हुए सोचता है कि टीचर ने जो अकाउंट मेरे लिए छोड़ा, क्या उसका लेवल इतना ज्यादा हाई है? फैंग यहाँ पर यह सोच रहा होता है कि तभी वो एआई लुओ फैंग से उसकी युनमू प्लेनेट की आइडेंटिटी शो करने को कहती है और साथ ही अपने रिस्टी डिवाइस को लुओ फैंग की स्पिरिचुअल पावर से स्कैन करने को कहती है ताकि वो जांच पाए कि उसकी पावर कितनी है, जिस पर लुओ फैंग अपनी स्पेस रिंग से युनमू प्लेनेट की आइडेंटिटी निकालकर उसे दिखाता है और फिर वो एआई सिस्टम लुओ फैंग को कंफर्म करती है कि हाँ वाकई ही आप युनमू प्लेनेट के मेंबर हैं। अब लुओ फैंग की आइडेंटिटी और उसकी पावर को चेक करने के बाद वो एआई सिस्टम उसके अकाउंट को ओपन करने का प्रोसेस शुरू कर देती है और कहती है, ये आपका अकाउंट है, मैंने आपका अकाउंट सर्च कर दिया है, इसे ओपन करने के लिए आपको अपने थ्री लेवल्स और फोर डायमेंशनल पासवर्ड देना होगा, जो कि आप अपनी स्पिरिचुअल पावर और वॉइस को यूज करते हुए कर सकते हैं। एआई की ये बात सुनकर लुओ फैंग हैरान हो जाता है क्योंकि उसको इस बारे में कुछ भी नहीं पता था। तभी वो बात उसकी हैरानी को दूर करते हुए कहती है, हाँ वो सही कह रही है, पर इस तरह के पासवर्ड बड़े ही कॉम्प्लिकेटेड होते हैं, इसके बारे में तो मैं भूल ही गई थी, मुझे एक नया पासवर्ड क्रिएट करना होगा टाइम एंड स्पेस के कोऑर्डिनेट्स के अकॉर्डिंग। ये कहते हुए बाता वहां पर लुओ फैंग के लिए उस अकाउंट को ओपन करने के लिए एक न्यू पासवर्ड क्रिएट कर देती है। इसे क्रिएट करने में उसे थोड़ी सी मुश्किल तो होती है पर वो कर लेती है। और फिर उस पासवर्ड को लुओ फैंग अपनी स्पिरिचुअल पावर को यूज करते हुए इंटर कर देता है, जो कि बिल्कुल करेक्ट होता है। मानना पड़ेगा बबाता है तो बहुत स्मार्ट। अब अकाउंट ओपन करने के सारे प्रोसेस को सक्सेसफुली कंप्लीट कर लेने के बाद हम देखते हैं कि वो अकाउंट ओपन हो जाता है और लुओ फैंग उस अकाउंट का बैलेंस चेक करने लगता है कि इसका बैलेंस कितना है। यहाँ पर अकाउंट बैलेंस चेक होने में थोड़ा टाइम लग रहा होता है। इसी दौरान लुओ फैंग सोचता है जब मैं स्टार लेवल, यूनिवर्स लेवल और डोमेन लेवल तक पहुंचूंगा तो फिर मुझे थ्री टाइप्स की पेमेंट मिलेगी। लेकिन इस बार जो मैंने अकाउंट ओपन करवाया है वो सबसे कम है, जिस वजह से मैं अभी तक नहीं जानता कि मैं इन पैसों से अर्थ को बाय कर सकता हूँ या नहीं। उम्मीद है कि ये इतने पैसे हों कि मैं उनसे अर्थ को बाय कर सकूं। यहाँ पर फैंग अपने मन में ये सोच रहा होता है तो वहीं दूसरी तरफ उसके अकाउंट में प्रोसेसिंग चल रही होती है कि अकाउंट में कितने पैसे हैं। इसी के साथ साथ दूसरी तरफ हम लीडर होंग और वॉरियर लीशन को देखते हैं जो कि मजे से मैनेजर के हाथों वाइन पी रहे होते हैं। अब थोड़ी ही देर बाद लुओ फैंग के सामने उसके अकाउंट की प्रोसेसिंग कंप्लीट हो जाती है और उसके सामने उसकी अमाउंट लिखकर आ जाती है कि अकाउंट में कितने पैसे हैं। उन पैसों को देखकर लुओ फैंग काफी हैरान हो जाता है, पर हमें अभी तक ये नहीं दिखाया गया कि इसके अकाउंट में कितने पैसे हैं। लीडर होंग और वॉरियर लीशन यहाँ पर वाइन पी रहे होते हैं और आपस में बातें कर रहे होते हैं कि तभी लुओ फैंग वहां पर आ जाता है। फैंग को वहां पर आया हुआ देखकर लीडर होंग उससे कहते हैं थर्ड ब्रदर। तभी फैंग उनसे कहता है हमारे पास इनफ मनी है। ये कहते ही वो उनके सामने अकाउंट में मौजूद अमाउंट को शो करता है जो कि होती है टेन बिलियन कियानवू कॉइन्स। इतनी ज्यादा अमाउंट को देखकर लीडर होंग और वॉरियर लीशन वहां पर जीरो काउंट करने लगते हैं कि इसमें कितने जीरो हैं। फिर वो देखते हैं कि हैं ये तो टेन बिलियन है। ये देखकर वो भी हैरान हो जाते हैं कियानवू कॉइन्स। अभी वो इस बारे में बात कर ही रहे होते हैं तभी अचानक से मैनेजर वहां पर आता है और वो वॉरियर लीशन को पीछे करते हुए उस अमाउंट को देखकर बहुत ही ज्यादा हैरान हो जाता है। उसका मुंह तो खुले का खुला रह जाता है। तभी वॉरियर लीशन उसे साइड हटा देते हैं। वो बाता वॉरियर लीशन की परेशानी को दूर करते हुए कहती है एक कियानवू कॉइन थाउजेंड हिलियोंग कॉइन्स के बराबर है, जिसका मतलब ये है कि टेन बिलियन कियानवू कॉइन्स को हम टेन ट्रिलियन हिलियोंग कॉइन्स के बदले में एक्सचेंज कर सकते हैं। और रही बात हमारे प्लेनेट अर्थ की, तो वो एक हाई ग्रेड का लाइफ प्लेनेट है जिसकी वर्थ सिर्फ थ्री ट्रिलियन हिलियोंग कॉइन्स है, जिसका मतलब ये है कि लुओ फैंग के एसेट्स को यूज करते हुए हम अर्थ को बड़ी ही आसानी से बाय कर सकते हैं और फिर भी लुओ फैंग के पास सेवन ट्रिलियन हिलियोंग कॉइन्स बचेंगे। बबाता की ये बात सुनकर वॉरियर लीशन बहुत ही ज्यादा खुश हो जाते हैं। उनकी खुशी तो आप सभी लोग स्क्रीन पर देख ही सकते हैं कि वो कितने ज्यादा खुश हैं। अब लुओ फैंग उनसे कहता है ठीक है चलो अब हम रॉयल ऑफिस चलकर अर्थ को बाय करते हैं। ये कहने के बाद वो तीनों वहां से अर्थ को बाय करने के लिए निकल पड़ते हैं और इसी के साथ ये एपिसोड खत्म।